बेस्ट सुलूशन्स चैनल में आपका स्वागत है लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए रेड कलर सब्सक्राइब बटन पर अभी क्लिक करें कभी कबार हम चीजें तो बहुत अच्छी खाते हैं लेकिन हमें उनका सही फायदा नहीं मिल पाता फिर हम सोचते हैं कि अच्छी चीजें खाने का फायदा ही नहीं है जैसे कि बदाम खाना, अक्रोट खाना या अच्छे फॉल खाना दोस्तो आयरवेद में हर चीजे को खाने का एक सही समय, सही ढंग बताया है जैसे कि अगर दही की बात करें, तो दही को रात को नहीं खाना चाहिए रात को दही खाएंगे, तो आपको सर्दी खांसी जुकाम जल्दी होगा इसलिए दही को हमेशा दपैर को खाया जाता है अजवाइन हमारे घर में इस्तेमाल होती है अजवाइन को भी हमेशा दपैर को ही खाया जाता है अजवाइन को आपको रात की सबजी में नहीं डालना चाहिए ऐसा आयरवेद कहता है चुकि इससे आपको श्रीर में कई तरह के दोश हो सकते हैं तो इस तरह से ही आज हम सेब के बारे में बात करने वाले हैं कैसे खाना चाहिए कब खाना चाहिए और उससे आपको क्या क्या फायदे होंगे तो प्लीज मेरी आपसे रिक्वेस्ट है आप इस वीडियो को पूरा देखें अगर आप अपने परिवार को और खुद को स्वस्त रखना चाहते हैं दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपके दोस्त और रिष्टेदार भी स्वस्त रहें तो आप इस वीडियो को जल्दी से जल्दी उनके साथ शेयर करें इस वीडियो को शेयर करने के लिए वीडियो के नीचे इस शेयर बटन के उपर क्लिक करें और लिस्ट में WhatsApp और Facebook सेलेक्ट करें और जल्दी से इस वीडियो को शेयर करें क्योंकि जब अच्छी सिहत की बात आती है तो हम follow का इस्तिमाल करना शुरू कर देते हैं और फलों को खाने के अगर तरीके ही नहीं मालूम तो फलों पर लगाया हुआ पैसा आपका बेकार चला जाएगा और उनका फायदा भी नहीं होगा ऐसे फल जिने आप चिलकों के साथ खा सकते हैं उन्हें चिलकों के साथ ही खाएं सेब के चिलके में कई तरह के पॉस्टिक तत्व हैं इसमें कई तरह के अंटि आक्सिडंट्स हैं जो हमारे श्रीर के लिए काफी इंपॉर्टन हैं तो सेब को हमेशा ही चिलके के साथ ही खाएं दूसरी चीज सेब को कब खाएं बहुत से लोग फलों को डिनर के बाद खाते हैं लेकिन आयरवेद में रात को फल खाने की मनाही की गई है क्योंकि जाड़तर फल तसीर में ठंडे होते हैं रात को इने खाने से हमारे श्रीर में कफ की मात्रा बढ़ जाती है जिससे हमें कफ दोश हो सकता है तो इसलिए फलों का सेवन कभी रात को न करें और सेव का सेवन हमेशा सुबह ब्रेकफास्ट में या खाली पेट करना चाहिए तो जो लोग सेवन दुपहर के समय शाम के समय या रात के समय करते हैं आप साफदान हो जाएं क्योंकि सेव आपको तभी फायदा करेगा जब आप इसे सुबह खाली पेट खाएंगे या सुबह के ब्रेकफास्ट में लेंगे तो ये तो हुआ दोस्तों सेव को खाने का सही तरीका और सही समय अब अगर इस तरहें से हर रोज आप सेव खाते रहेंगे तो आपको क्या-क्या फायदे होंगे चलिए इन्हें जानते हैं जो लोग हर रोज सुबह सेव खाते हैं उनका वजन कभी नहीं बढ़ता और अगर आपका वजन बढ़ चुका है तो धीरे धीरे सेव की मदद से वो कम भी हो सकता है ऐसा नहीं कि एक ही दिन में आपका वजन कम हो जाएगा आपको 4-6 महीने लगेंगे और 15-20 किलो वजन सेव के सेवन से आपका कम हो सकता है डायविटीज के मरीजों को भी सेव का सेवन सुबह करना चाहिए सेव में धेर सारे अंटियोक्सिदेंट्स और धेर सारा फाइबर है जो आपकी श्रीर में इंसुलिन प्रडक्शन को इंक्रीज करता है और शूगर के लेवल को मेंटेन करने में मदद करता है डायविटीज पेशन्ट्स को सेव का सेवन जरूर करना चाहिए सेव दिल के लिए बहुत ही अच्छा होता है क्योंकि सेव हमारे श्रीर में ब्लड सर्कूलेशन को सही करता है श्रीर में बुरे कोलेस्टरॉल के लेवल यानि की LDL को कम करता है और ट्राइगलिस्राइट्स को कम करता है हमारे श्रीर में HDL की भड़ोतरी कर हमारे दिल को स्वस रखता है जो लोग सुबह, खाली पेट या फिर ब्रेकफास्ट में सेव का सेवन करते हैं उन्हें होट अटेक की समस्या नहीं होती आजकल आप जानते ही हैं कि होट अटेक की समस्या कितनी बढ़ गई है हर 30 सेकिंड में एक इंसान हाट अटेक से मर जाता है जितने में आप इस वीडियो को देखेंगे उतने में इंडिया में 10 लोग हाट अटेक से मर चुके होंगे इंसान घर से निकलता है और अपने ओफिस ही नहीं पहुंचता रास्ते में ही अटेक आ जाता है कुछ लोग तो रात को सोते हैं सुबह उठी नहीं पाते दोस्तो ये बहुत ही गंबीर समस्या बन चुकी है अपने श्रीर का ध्यान रखें हमारी जिन्दगी इतनी ज़्यादा सस्ती नहीं है हमारी जिन्दगी बहुत कीमती है आप हर रोज सेव खाएं और अपने श्रीर को और अपने परिवार को भी इसकी आदा डालें ताकि आपका परिवार भी स्वस रहे तोस्तो इस तरह से आप अगर सही तरह से सेव का सेवन करते हैं तो आप बहुत सी बिमारियों को हतम कर सकते हैं और हमेशा जिंदगी में स्वस्थ रह सकते हैं ऐसी ही और वीडियोज के लिए आप हमारे इस चैनल Best Solutions के साथ जुड़े रहें ताकि आप इस तरह की important information सबसे पहले पासकें आज की वीडियो में इतना ही नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगी धन्यवाद